सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि भारत के सबसे बढ़िया प्रोडक्ट रिव्यूज आप तक सबसे पहले पहुंचें। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का healthy product review चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं endura mass weight gainer का, और मैं आपको बताऊंगा कि इस पाउडर को आपको कैसे इस्तेमाल करना है, फायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, किन किन को लेना चाहिए, किन को नहीं लेना चाहिए। साथ ही weight gain को लेकर एक बेनिफिशियल टिप भी वीडियो के अंत में आपको देखने को मिलेगी। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, जरा भी स्किप नहीं करना है। सबसे पहले बात करें endura mass weight gainer की, तो यह प्रोडक्ट बहुत ही फेमस है मार्केट में और इसका एडवर्टाइजमेंट भी बड़े स्केल पर किया हुआ है। साथ ही मार्केट में हर जगह यह अवेलेबल भी हो जाता है। मैंने चॉकलेट फ्लेवर में इसको बाय करके रिव्यू करने की सोची because यह जो वेरिएंट है वो सबसे ज़्यादा मार्केट में बिकता है। रिव्यू की शुरुआत है वो हम प्राइस और पैकिंग से करते हैं। endura mass weight gainer के इस पाँच सौ ग्राम पैक की जो प्राइस है वो पाँच सौ पंचानवे रुपये देखने को मिलती है। इसको आप ऑनलाइन भी अमेजन से खरीद सकते हैं, जहां पर आपको डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं खरीदने की लिंक है वो दे रहा हूं, जहां पर जाकर आप इसको डिस्काउंट के साथ में खरीद सकते हैं। प्लास्टिक पैकिंग है जिसको मैं ओके कहूंगा। इसके अंदर कोई भी परफेक्ट तीस या फिर साठ ग्राम का स्कूप है वो देखने को नहीं मिलता, एक नॉर्मल सा स्कूप देखने को मिलता है। कंपनी साठ और नब्बे ग्राम की जो सर्विंग है उसको रिकमेंड करती है, लेकिन उसके हिसाब से कोई भी परफेक्ट है वो स्कूप इसके अंदर नहीं दिया है। एक गाइड इसके अंदर देखने को मिलती है जिसमें how to use का परफेक्ट मेथड है वो अलग अलग भाषाओं में बताया गया है। अब हम बात करेंगे इंग्रेडिएंट्स की और न्यूट्रिशनल इन्फो की। अगर बात करें इंग्रेडिएंट की तो इसके अंदर maltodextrin, whey protein isolate, soya protein isolate, skimmed milk powder, sunflower and coconut oil, cocoa powder, whole milk powder, इसके अलावा सोया फाइबर, एमल्सीफाइंग एजेंट, साथ ही विटामिन और मिनरल के साथ में आर्टिफिशियल फ्लेवर भी देखने को मिलते हैं। अब हम न्यूट्रिशन की मात्रा को चेक करेंगे। कंपनी ने इसके ऊपर सौ ग्राम के हिसाब से मात्रा है वो लिखी है, जबकि सर्विंग है वो साठ और नब्बे ग्राम की रिकमेंड करती है। यह थोड़ा सा अटपटा है। अब सौ ग्राम के हिसाब से कंपनी ने ऊपर लिखा है तो उसकी बात करें तो सौ ग्राम पाउडर के अंदर आपको चार सौ सोलह किलो कैलोरी एनर्जी देखने को मिलती है, कार्ब्स चौहत्तर ग्राम देखने को मिलते हैं जिसमें बारह ग्राम शुगर देखने को मिलती है, प्रोटीन पंद्रह ग्राम है जो कि बहुत ही कम कहूंगा क्योंकि सौ ग्राम के हिसाब से देखें तो पंद्रह ग्राम ही प्रोटीन है जो कि सिर्फ पंद्रह परसेंट है। अगर हम फैट की बात करें तो क्रूड फैट है वो छह पॉइंट सात ग्राम देखने को मिलता है, फाइबर है वो लेस देन वन ग्राम है। बाकी हम देखें तो इसके अंदर मिनरल्स में कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, सोडियम और आयरन देखने को मिलते हैं, जबकि विटामिन में vitamin C, E, B complex और विटामिन ए देखने को मिलते हैं। न्यूट्रिशन के हिसाब से मैं इसको ओके कहूंगा, ज़्यादा अच्छा नहीं कहूंगा क्योंकि इसमें प्रोटीन की मात्रा कम देखने को मिलती है जो कि मसल बिल्डिंग के लिए और शरीर को बनाने के लिए सबसे जरूरी है वो न्यूट्रिशन रहता है। अब हम बात करेंगे how to use की। अगर कंपनी के हिसाब से देखें तो कंपनी रिकमेंड कर रही है कि बच्चों को दस से बीस ग्राम पाउडर को एक गिलास दूध के अंदर मिक्स करके पीना चाहिए, साथ में एक केला भी मिक्स करने की सलाह कंपनी देती है। महिलाओं के लिए बीस से तीस ग्राम पाउडर, वयस्क के लिए बीस से चालीस ग्राम पाउडर और जो एथलीट है ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, जिम करते हैं, उनको साठ से नब्बे ग्राम पाउडर है वो इस्तेमाल करने की कंपनी है वो सलाह देती है। तो यहाँ पर यह थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है वो मुझे अटपटी इस कारण लगेगी, जो नीचे इन्फॉर्मेशन दी गई है उसके हिसाब से बीस से चालीस ग्राम या फिर चालीस से साठ ग्राम करने की कंपनी बात कर रही है, जबकि ऊपर सर्विंग के हिसाब से देखें तो साठ ग्राम और नब्बे ग्राम की सर्विंग की जानकारी दी गई है।
वहां पर किलो कैलोरीज के हिसाब से भी बताया गया है कि अगर आप दूध के साथ में लेते हैं तो इतने कैलोरी मिलेंगे, केला मिक्स करते हैं तो इतने मिलेंगे, और साथ में अगर आइसक्रीम खाते हैं, आइसक्रीम मिक्स करते हैं तो इतने कैलोरी है वो मिलेंगे। तो यह इन्फॉर्मेशन मेरे को थोड़ी सी भ्रामक लगी, क्योंकि वहां पर कंपनी ने ज़्यादा सर्विंग को इसलिए बताया है ताकि कैलोरीज की मात्रा है वो ज़्यादा लगे और ऊपर का एडवर्टाइजमेंट है वो सच साबित हो। लेकिन मैं आपको पर्सनली अगर सलाह देना चाहूँ तो आपको तीस तीस ग्राम की दो सर्विंग लेनी है अगर आप एक्सरसाइज करते हैं और आपकी हेल्थ है वो बढ़िया है। अगर आप महिला हैं या फिर टीनेजर हैं तो मैं आपको तीस ग्राम की एक सर्विंग ही यूज करने की सलाह दूंगा। एक गिलास आपको दूध लेना है, उसके अंदर तीस ग्राम यह पाउडर मिक्स करना है और फिर आपको उसको अच्छी तरीके से मिक्स करके पीना है। टेस्ट का कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलता। इसके ऊपर एक और चीज़ लिखी हुई है जो कि थोड़ी सी अटपटी है, वो यह है कि इसके अंदर बनाना वगैरह आप मिक्स करके पी सकते हैं, आइसक्रीम मिक्स करके पी सकते हैं। ये थोड़ा सा मेरे को अटपटा है वो यूज़ करने का मेथड लगा। आप दिन में दो से तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, यह कंपनी कहती है, लेकिन मैं आपको सिर्फ दो बार ही तीस तीस ग्राम रिकमेंड है वो करूँगा। अगर आपकी ये चौदह या पंद्रह से ऊपर है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। कौन नहीं ले इसकी बात करें तो जो डायबिटीज़ और किडनी के पेशेंट हैं उनको मैं लेने की सलाह नहीं दूंगा। जिनके दवाइयाँ मेडिकेशन वगैरह चालू हैं, जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं या फिर स्तनपान करती हैं, उनको एक बार डॉक्टर की सलाह के बाद में ही लेना चाहिए। कितना टाइम ले अगर बात करें तो आप मैक्सिमम इसको तीन से छः महीने तक यूज़ कर सकते हैं। अगर छः महीने से ज़्यादा आपको यूज़ करना है तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि लीवर और किडनी के ऊपर भी इफेक्ट हो सकता है। अगर आप मेल हैं तो छः महीने से ज़्यादा आपको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर सोया प्रोटीन है जो कि आपके टेस्टोस्टेरोन के ऊपर प्रभाव है वो डालता है। इसके कारण टेस्टोस्टेरोन की मात्रा है वो कम पड़ती है, एस्ट्रोजन की मात्रा है वो बढ़ती है। फायदों की अगर बात करें तो endura mass weight gainer को लेने से आपके शरीर को एक्स्ट्रा कैलोरी मिल रही है। और दोस्तों अगर आपको weight gain करना है तो इसका एक ही मेथड है, अगर आप एक्स्ट्रा कैलोरी लेंगे जितनी आपको ज़रूरत है उससे ज़्यादा तो weight gain है वो आसानी से हो जाएगा। इसके साथ ही अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तो आपको इफेक्टिवली weight gain होगा, शरीर अच्छा और सुडौल बनेगा, जबकि एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो आपके तोंद निकलेगी। तो weight gain में यह हेल्प करता है, शरीर का स्टेमिना बढ़ाता है, बॉडी को हेल्थी बनाता है और जिम के अगर आप बिगिनर हैं तो भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी बॉडी को पूरे दिन के लिए फुल ऑफ एनर्जेटिक रखने का काम भी यह करता है। साइड इफेक्ट की बात करें तो कोई भी साइड इफेक्ट है वो मेजर देखने को नहीं मिलती। ओवरडोज आपको नहीं करना है, जैसा कि मैंने पहले कहा ओवरडोज करने से हार्मोनल इम्बैलेंस भी हो सकता है, एस्ट्रोजन की मात्रा बढ़ सकती है जो कि पुरुषों के लिए अच्छी है वो जरा भी नहीं रहती। अगर हम डाउन साइड की बात करें तो मिल्क प्लस बनाना और उसके साथ में पाउडर मिक्स करने की ये कंपनी बात कर रही है जो कि हार्ड टू डाइजेस्ट है और मोस्ट ऑफ the लोगों को यह डाइजेस्ट है वो नहीं हो सकता। इसके साथ ही बफेलो मिल्क वगैरह की इन्फॉर्मेशन ऊपर लिखी हुई है, स्किम्ड मिल्क, बफेलो मिल्क, ये सब चीज़ें लिखी हुई हैं जो थोड़ी सी कंफ्यूजिंग मेरे को लगी। आप कोई भी मिल्क है उसके साथ में इस पाउडर को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप वे प्रोटीन और मल्टीविटामिन दोनों को साथ में लेते हैं तो भी आपका इफेक्टिवली weight gain है वो हो सकता है। एक बढ़िया क्वालिटी के वे प्रोटीन और मल्टीविटामिन की लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। अब अगर बात करें weight gain को लेकर टिप की, तो अगर आप हफ्ते में चार दिन चना खाते हैं सुबह के समय अंकुरित चना, और साथ ही हफ्ते में तीन दिन दही खाते हैं और अश्वगंधा और शतावरी का दिन में एक बार इस्तेमाल करते हैं तो आपका इफेक्टिवली weight gain है वो हो सकता है। तो यह थी आपके लिए बेनिफिशियल टिप। यह था endura mass weight gainer का कंप्लीट रिव्यू। कंक्लूजन में मैं इस पाउडर को एक एवरेज क्वालिटी का प्रोडक्ट है वो कहूंगा। भारत के सबसे ट्रस्टेड और क्वालिटेड प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले चैनल Healthy product reviews को भी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।